Hello everyone, welcome to Sleepy Classes. कैसे हैं आप लोग? होपफुली अच्छे होंगे। तो आज हम लोग जानेंगे all about National Green Tribunal in ten minutes. ठीक है, तो चलिए करते हैं स्टार्ट। अब ये जो बॉडी है, ये जो ट्रिब्यूनल है, ये काफ़ी न्यूज़ में रहता है, बहुत कारणों से न्यूज़ में रहता है। और अगर आप स्टेट पीसीएस का एग्जाम दे रहे हैं या सिविल सर्विसेज का एग्जाम दे रहे हैं और वहाँ पर इन्वायरमेंट रिलेटेड अगर क्वेश्चन आता है तो NGT आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसी कारण इसको आज जो है हम लोग डिटेल में देखेंगे और इस वीडियो के बाद आपको एटलीस्ट NGT से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, इसको देखिए, it was set up under the National Green Tribunal Act 2010। तो ये जो है एक स्टैट्यूटरी बॉडी बन जाता है क्योंकि इसके लिए एक स्पेशलाइज्ड एक्ट है जिसको हम लोग बोलते हैं NGT एक्ट 2010। अब देखिए, इन्वायरमेंट रिलेटेड और फॉरेस्ट प्रोटेक्शन रिलेटेड बहुत सारा लिटिगेशंस जो है वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जो है वो लाई करता था इससे पहले, NGT के पहले, और अभी भी करता है, देखेंगे क्यों। तो इसके वजह से क्या होता था कि जो, जो ये केसेस होते थे, इनका जो मेन मकसद होता था तो वो ही एम डिफीट हो जाता था क्योंकि इतने लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए केसेस चलता था और बहुत देर से जो है इस पर डिसीजंस आते थे। तो इसीलिए एक स्पेशलाइज्ड कोर्ट, एक स्पेशलाइज्ड ट्रिब्यूनल बनाने का जो ज़रूरत था जो कि केसेस को एक्सपेडाइट करे। और दूसरा क्या था इसका एम कि इसमें जो एक ऐसा ट्रिब्यूनल बनाया जाए जिसमें हम लोग इन्वायरमेंटल एक्सपर्ट्स को भी जगह दें, क्योंकि आप जानते हैं इन्वायरमेंट रिलेटेड जो केसेस आता है वहाँ पर इन्वायरमेंट एक्सपर्टीज़ का बहुत ज़रूरत होता है, क्योंकि आपको हो सकता है ग्राउंड लेवल प्रॉब्लम नहीं पता हो कि वहाँ पर लोगों को क्या ज़रूरत है, ये केस क्यों आया था, तो इसी कारण वहाँ पर इन्वायरमेंटल एक्सपर्ट्स को भी रखा जाता है। इसके बाद क्या है, देखिए इंडिया जो था वो थर्ड कंट्री था इस तरह का एक स्पेशलाइज्ड इन्वायरमेंटल ट्रिब्यूनल बनाने के लिए। इससे पहले ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड जो है ये काम कर चुके हैं। अब किसी भी कोर्ट या ट्रिब्यूनल का जो होता है प्लेस ऑफ सिटिंग्स होता है, तो न्यू दिल्ली जो है वो प्रिंसिपल प्लेस ऑफ सिटिंग है NGT का। आप जानते हैं NGT का जो है main principal place of sitting जो है वो दिल्ली में है और बहुत सारा केसेस जो है यहीं पर देखा जाता है। इसके अलावा कहाँ कहाँ है, भोपाल, पुणे, कोलकाता एंड चेन्नई। तो ये भी क्वेश्चन बन सकता है, लेकिन आपको यहाँ पर से पता चल गया होगा। इसके बाद देखते हैं, देखिए इसका स्ट्रक्चर क्या है कि इसमें एक चेयरपर्सन होते हैं और इसके अलावा जुडिशियल मेंबर्स होते हैं और एक्सपर्ट मेंबर्स होते हैं। जुडिशियल और एक्सपर्ट मेंबर्स जो है वो उनका जो स्ट्रेंथ है वो कितना हो सकता है, टेन से लेकर ट्वेंटी। ठीक है, अब चेयरपर्सन को कौन अपॉइंट करते हैं? चेयरपर्सन को आपके अपॉइंट करते हैं, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट ही अपॉइंट करती है, लेकिन किसके एडवाइस पे? सीजीआई के, ठीक है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। उसके बाद देखिए क्या है, they shall hold office for term of five years. ये जितने मेंबर्स हैं इनका जो टर्म होता है वो फाइव ईयर्स का होता है और not eligible for reappointment, मतलब इनका रीअपॉइंटमेंट नहीं हो सकता है NGT में। ठीक है, उसके बाद देखिए क्या है कि सबसे इंपॉर्टेंट जहां पर से क्वेश्चन बनता है NGT में वो है क्या कि ये किस केसेस में इस ट्रिब्यूनल का जो है वो ज्यूरिसडिक्शन है। ठीक है, किन किन केसेस में। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर टोटल सेवन केसेस है आपको याद रखना है जिसमें जो है NGT में आप जाके केस कर सकते हैं और वहां पर सुनवाई होगा। तो वो कौन से हैं एक्ट्स? सबसे पहले आपका the Water Prevention and Control of Pollution Act 1974, दूसरा क्या है the Water Prevention and Control of Pollution Cess Act 1977, उसके बाद देखिए क्या है फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट। अब ये यहाँ पर जो हम लोग पॉज करते हैं क्योंकि देखिए फॉरेस्ट रिलेटेड तीन एक्ट्स हैं। एक है आपको इंडियन फॉरेस्ट एक्ट पता है जो पुराना है नाइनटीन का है एक एक्ट। उसके बाद फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट आता है 1980 और एक है फॉरेस्ट राइट्स एक्ट 2006। तीन एक्ट है जहां पर फॉरेस्ट का जो है वो जिक्र किया गया है, लेकिन NGT के विदिन कौन सा आता है, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट। तो इस चीज़ को आप नोट डाउन कर लें कहीं पर कि यहाँ पर जो है फॉरेस्ट राइट्स एक्ट भी नहीं है और इंडियन फॉरेस्ट एक्ट भी नहीं है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980। इसके बाद क्या है, air prevention and control of pollution act 1981। उसके बाद क्या है, इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986। हमारे यहाँ जो सबसे इंपॉर्टेंट एक्ट है, जो भी पॉल्यूशन से रिलेटेड जो भी काम होता है वो किस इसी एक्ट के अंदर होता है। तो ये भी जो है इसमें भी NGT जो है वो सुन, आप देखते होंगे कि बहुत सारा, जैसे दिल्ली में बात हुआ था कि जो इंडस्ट्रीज जो डर्टी फ्यूल यूज़ कर रही हैं, जो पॉल्यूशन जो करता है, तो उसका केस भी जो है वो आपका NGT में ही था, ठीक है। इसके बाद देखिए क्या है, the public liability insurance act 1991। उसके बाद क्या है, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, बायोलॉजिकल बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि बीडीए, जो भी बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी का जो काम होता है वो इसी एक्ट के विदिन होता है। तो ये कब का बना हुआ है, 2002 का, और इसमें भी जो है NGT का जुरिस्डिक्शन है। तो याद करिए, बताइए कौन कौन से सेवन है आपका, वाटर का दो हो गया, एक फॉरेस्ट का है, एक एयर का है, इन ईपीए है, बीडीए है और पब्लिक लाइबिलिटी इंश्योरेंस एक्ट है। अब इसमें कौन से एक्ट नहीं आते हैं, क्वेश्चंस जो आपके यहीं से बनते हैं कि बताइए वाइल्ड जो हमारे यहाँ सबसे बड़ा एक्ट है, जो सबसे मेजर एक्ट है जो वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन के लिए, that is wild life protection act 1972, ये एक्ट जो है NGT के विदिन नहीं आता है। और आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के विदिन किस ऑर्गेनाइजेशन को ये पावर मिला हुआ है कि अगर उससे रिलेटेड कोई डिस्प्यूट होता है, कोई केसेस होता है, तो उसका वो सुनवाई करे, ठीक है। इसके बाद एक और एक्ट हमने बात कर रहे थे, हम लोग अभी बात कर रहे थे फॉरेस्ट रिलेटेड, तो ये जो है the scheduled tribes and other traditional forest dwellers recognition of forest rights act 2006, काफ़ी बड़ा नेम है, इसको शॉर्ट फॉर्म में हम लोग बोलते हैं फॉरेस्ट राइट्स एक्ट 2006। तो इस एक्ट को भी जो है NGT के एम्बिट से बाहर रखा गया है, ठीक है। तो आपको बताना है दोनों के केस में कि अगर इस इन दोनों एक्ट्स के विद इन केसेस होता है तो उसका सुनवाई कहाँ होगा या कौन सी ऑर्गेनाइजेशन को इसका पावर दिया गया है, ठीक है। चलिए उसके बाद क्या है, देखिए अब होता क्या है कि NGT ने अगर कोई ऑर्डर दिया है, डिसीजन दिया है या कोई अवार्ड दिया है, तो उसके अगेंस्ट आप अपील कर सकते हैं सुप्रीम कोर्ट में। ये NGT एक्ट में ही दिया हुआ है, ठीक है। और कब तक कर सकते हैं, 90 days from the date of communication. लेकिन जनरली होता क्या है कि NGT का जो फॉर्मेशन हुआ था, इसका मोटो ही यही था कि जो केसेस हैं वो यहीं पर रिजॉल्व हो जाए, ना कि फिर से again by the means of appeal आप सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाएं। लेकिन हो क्या रहा है, क्योंकि NGT का एक जो आप ड्रॉबैक डिस्कस कर लेते हैं कि ये जो ट्रिब्यूनल है, अब इसमें क्योंकि आप जानते हैं इन्वायरमेंटल एक्सपर्ट्स हैं और ये पूरी तरह से जो है इन्वायरमेंटल बेस्ड एक ट्रिब्यूनल है, तो यहाँ पर जो भी डिसीजंस आते हैं वो मोस्ट ऑफ द टाइम जो है in favour of environment protection रहते हैं। तो बहुत टाइम जो है इसको, इस कोर्ट का डिसीजंस को ये भी माना जाता है कि ये जो है बिजनेस सेंटिमेंट के अगेंस्ट होते हैं, ठीक है। तो इसी कारण जो है अब और अब आप देखेंगे कि बहुत सारा केसेस जो है NGT का वो क्या जा रहा है अंडर जो है आर्टिकल 226 जो कि रिट है, रिट जुरिस्डिक्शन है हाई कोर्ट का, उसके थ्रू जो है लोग वहाँ पहुँच जाते हैं केसेस लेके थ्रू हाई कोर्ट और उन लोग बोलते हैं कि हाई कोर्ट जो है it is a better court to look into this cases क्योंकि NGT जो है वो एक स्पेशलाइज्ड कोर्ट है और वो जो है सिर्फ from the point of view environment देखता है, लेकिन हाई कोर्ट जो है उनको ज़्यादा नॉलेज है, उनका ज़्यादा विजडम है, तो वो जो है इस पर ज़्यादा अच्छे से सुनवाई करेंगे। तो ये एक कंटेंशियस इशू है जहाँ पर जो है अब लोग जो है NGT के अगेंस्ट जो है हाई कोर्ट पहुँच जाते हैं, ठीक है। तो ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन था जहाँ पर आपको क्या है इसके कॉन्स्टिट्यूशन का बताया गया, इसके स्ट्रक्चर के बारे में बताया गया और इसके बारे में कि इसमें किस किस केसेस में जो है वो NGT जो है वो इंटरवीन कर सकता है, ठीक है। तो इसी पे बेस्ड आपसे अगर प्रीलिम्स में बेस्ड क्वेश्चन आता है तो यहीं से आपका आएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक थैंक यू।